दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सन 2000 में आई बॉलीवुड की one of the finest crime thriller film Fiza से जुड़े बहुत सारे अननोन facts और इसके बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पूरा देखते रहिए। फिल्म फिजा बॉलीवुड की रेगुलर कमर्शियल फिल्मों से एकदम अलग थी और ये पूरी तरह से एक आर्ट फिल्म भी नहीं थी। एक्चुअली ये एक आर्ट फिल्म और कमर्शियल फिल्म का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन थी। सन 2000 में आई all time blockbuster film Kaho Naa Pyaar Hai से बॉलीवुड में डेब्यू करने के बाद ऋतिक रोशन की ये दूसरी फिल्म थी, जिसमें ऋतिक रोशन पूरी तरह से बिल्कुल एक अलग ही अवतार में नजर आए थे। और फिल्म फिजा में ऋतिक रोशन ने अपनी परफॉर्मेंस से इस बात को साबित कर दिया था कि वो कमर्शियल फिल्म में एक्टिंग करने के साथ ही साथ रियलिस्टिक फिल्मों में भी बहुत अच्छी एक्टिंग कर सकते हैं। फिल्म में करिश्मा कपूर के भी कैरियर की one of the finest performance हमें देखने के लिए मिली थी। फिल्म की कहानी सन उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट पर बेस्ड थी, जिसमें हमें एक मुस्लिम परिवार की कहानी दिखाई जाती है कि कैसे एक मासूम लड़का आगे चलकर एक टेररिस्ट ग्रुप को ज्वाइन कर लेता है और बाद में उसकी बहन कितने मुश्किल हालातों में उसको ढूंढती है। फिल्म में दिखाए गए एक भाई और बहन के बीच में कन्वर्सेशन और इमोशनल सीन्स आपका दिल जीत लेते हैं। इस बेहतरीन फिल्म को रिलीज किया गया था 8 सितंबर सन 2000 को। फिल्म में हमें नजर आए थे ऋतिक रोशन, करिश्मा कपूर, जया बच्चन, नेहा वाजपेयी, आशा सचदेव, जॉनी लीवर और मनोज बाजपेयी। फिल्म को डायरेक्ट किया था खलील मोहम्मद ने, जिनकी बतौर डायरेक्टर ये बॉलीवुड में डेब्यू फिल्म थी। हालांकि खलील मोहम्मद इसके पहले एक स्क्रीन राइटर के तौर पर, एक क्रिटिक्स के तौर पर, एक जर्नलिस्ट के तौर पर और हिंदुस्तान टाइम्स में फिल्म फेयर मैगजीन के लिए एडिटर के तौर पर काम कर चुके थे। और फिल्म फिजा के बाद उन्होंने आगे चलकर तहजीब और सिलसिले जैसी फिल्में भी बनाई, लेकिन ये फिल्में उतनी पॉपुलर नहीं हो पाई थीं। फिल्म को प्रोड्यूस किया था नाइन एक्स मल्टीमीडिया के फाउंडर प्रदीप गुहा ने, जिनके फिलहाल टीवी पर nine X M, nine X Jalwa और ऐसे कई और चैनल टीवी पर आते हैं। फिल्म को लिखा था खलील मोहम्मद और जावेद सिद्दीकी ने और फिल्म में अपना म्यूजिक दिया था अनु मलिक ने। हालांकि फिल्म के पूरे म्यूजिक एल्बम में से फिल्म का एक गाना पिया हाजी अली ए आर रहमान ने बतौर गेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर कंपोज किया था। इसके म्यूजिक एल्बम में लगभग 48 मिनट की लेंथ के टोटल 8 गाने रखे गए थे। इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम की लगभग 25 लाख से भी ज़्यादा ऑडियो कैसेट्स सेल की गई थीं। फिल्म के कुछ गाने तो बिल्कुल एवरग्रीन हैं, जो आज इतने साल बाद सुनने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। फिल्म के पॉपुलर गाने थे आजा माहिया, पिया हाजी अली, ना लेके जाओ, आंख मिलाऊंगी, महबूब मेरे तू फिजा है और आंख मिलाऊंगी। इन सभी गानों के लिरिक्स लिखे थे गुलजार, समीर और शौकत अली ने। और इन सभी सुपरहिट गानों में अपनी आवाज़ दी थी उदित नारायण, अलका याग्निक, आशा भोसले, जसपिंदर नरूला, सोनू निगम, सुनिधि चौहान, जुबीन गर्ग और ए आर रहमान ने। अब बात करते हैं फिल्म के बजट और box office collection के बारे में। तो फिल्म का बजट रखा गया था लगभग 5 करोड़ 50 लाख रुपए और फिल्म ने इंडिया में कलेक्शन किया था लगभग 14 करोड़ 67 लाख रुपए और वर्ल्ड वाइड में इसने लगभग 32 करोड़ 20 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और ये फिल्म उस टाइम पर एक सेमी हिट फिल्म साबित हुई थी। फिल्म को टोटल 275 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया था और ये फिल्म देखने उस टाइम पर लगभग 99 लाख लोग सिनेमाघरों में आए थे। और सन 2000 में ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा पैसे कमाने के मामले में 11वें नंबर पर थी।
सन 2000 में आई ऋतिक रोशन की फिल्म कहो ना प्यार है के बाद ऋतिक रोशन का क्रेज इतना ज़्यादा था कि हर जगह उस टाइम पर यूथ में ऋतिक रोशन की दीवानगी साफ साफ देखी जा सकती थी। उस साल रिलीज हुई ऋतिक रोशन की टोटल तीन फिल्मों में से उनकी दो फिल्में टॉप फाइव की लिस्ट में शामिल थीं। सन 2000 की अगर टॉप फाइव फिल्मों की बात करें तो इसमें पहले नंबर पर फिल्म थी कहो ना प्यार है, दूसरे नंबर पर थी मोहब्बतें, तीसरे नंबर पर थी मिशन कश्मीर, चौथे नंबर पर थी दुल्हन हम ले जाएंगे और पांचवें नंबर पर थी जोश। और फिल्म फिजा को IMDb पर 6.1 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली हुई है। तो अब बात करते हैं फिल्म से जुड़े बहुत सारे अननोन फैक्ट्स के बारे में। फिल्म के डायरेक्टर खलील मोहम्मद इसके पहले एक जर्नलिस्ट के तौर पर और एक एडिटर के तौर पर काफ़ी पॉपुलर थे और वो इसके पहले श्याम बेनेगल की कुछ आर्ट फिल्मों जैसे मम्मो, सरदारी बेगम और जुबेदा जैसी फिल्मों के लिए स्क्रीन प्ले भी लिख चुके थे, जिसकी क्रिटिक्स के द्वारा उस टाइम पर काफ़ी तारीफ की गई थी। इन फिल्मों के बाद खलील मोहम्मद ने फिल्म फिजा का भी पूरा स्क्रीन प्ले लिख लिया था और उस टाइम पर वो चाहते थे कि इस फिल्म को राम गोपाल वर्मा डायरेक्ट करें, लेकिन जाने माने सिनेमेटोग्राफर संतोष सिवन, जो कि इसके पहले बरसात, रोजा, इरुवर और दिल से जैसी कुछ बेहतरीन फिल्मों के लिए सिनेमेटोग्राफी कर चुके थे, उन्होंने खलील मोहम्मद को बोला कि इस फिल्म को उन्हें खुद ही डायरेक्ट करना चाहिए और अपने आप को एक चांस देना चाहिए, और अगर वो इस फिल्म को खुद ही डायरेक्ट करते हैं तो संतोष सिवन इसकी सिनेमेटोग्राफी करेंगे और फिल्म के डायरेक्शन में भी उनकी मदद कर सकते हैं। और इस तरह से खलील मोहम्मद बाद में खुद ही इस फिल्म को डायरेक्ट करने के लिए तैयार हो गए थे। हालांकि पहले खलील मोहम्मद इस फिल्म को टोटल एक आर्ट फिल्म की तरह बनाना चाहते थे और स्टार्टिंग में फिल्म में कोई भी कमर्शियल सीन और कोई भी कमर्शियल गाने ऐड नहीं किए गए थे। और इस फिल्म की कास्टिंग और फिल्म की आधे से ज़्यादा शूटिंग ऋतिक रोशन की फिल्म कहो ना प्यार है के रिलीज होने के पहले ही हो चुकी थी। खलील मोहम्मद को इस फिल्म के लिए एकदम नए लड़के की तलाश थी और ऋतिक रोशन इसको भली भांति पूरा कर रहे थे। ऋतिक रोशन के अलावा उनकी बहन के किरदार के लिए एक टाइम पर उर्मिला मातोंडकर को अप्रोच किया गया था, लेकिन उर्मिला मातोंडकर के साथ उस टाइम पर डेट्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। इस वजह से बाद में इस किरदार के लिए करिश्मा कपूर को फाइनल किया गया था। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि फिल्म में करिश्मा कपूर हमें ऋतिक रोशन की बड़ी बहन बनी हुई नजर आई थीं, लेकिन वहीं अगर रियल लाइफ में देखा जाए तो ऋतिक रोशन करिश्मा कपूर से लगभग पाँच महीने बड़े हैं। खलील मोहम्मद करण जौहर के भी बहुत अच्छे दोस्त थे और करण जौहर ने ही खलील मोहम्मद को फिल्म में मां के किरदार के लिए जया बच्चन का नाम रिकमेंड किया था। एक्चुअली करण जौहर उस टाइम पर अपनी अगली फिल्म कभी खुशी कभी गम के लिए प्लानिंग कर रहे थे, जिसमें भी वो मां के किरदार में जया बच्चन को ही लेने के बारे में सोच रहे थे। हालांकि फिल्म फिजा की शूटिंग जब आधे से ज़्यादा कंप्लीट हो गई तो इसी बीच में ऋतिक रोशन की ब्लॉकबस्टर फिल्म कहो ना प्यार है रिलीज हो गई और इस फिल्म के बाद तो ऋतिक रोशन की देश भर में ऐसी सुनामी आई कि हर जगह केवल ऋतिक रोशन ही छाए हुए थे। उनके हर गली मोहल्ले और सड़कों पर बड़े बड़े पोस्टर्स लगे हुए थे और उनको लेकर लोगों के दिलों में दीवानगी और एक्साइटमेंट एकदम आसमान छू रहा था। और फिल्म कहो ना प्यार है से फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर्स को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ था। इस वजह से उस टाइम पर ज़्यादातर डिस्ट्रीब्यूटर्स ऋतिक रोशन की इस पॉपुलैरिटी को कैश करने के लिए ऋतिक रोशन की उसी साल आने वाली और दूसरी फिल्मों को काफ़ी महंगे प्राइस में खरीदने के लिए तैयार हो गए थे। और ये सारी चीज़ें फिल्म के डायरेक्टर खलील मोहम्मद साफ साफ देख रहे थे।
लेकिन फिल्म फिजा इसके अपोजिट बिल्कुल सिंपल और एक आर्ट फिल्म की तरह बनाई जा रही थी। लेकिन बाद में फिल्म के मेकर्स ने ऋतिक रोशन का इतना ज़्यादा क्रेज देखते हुए इस फिल्म को थोड़ी कमर्शलाइज करने का डिसाइड किया। इस वजह से बाद में फिल्म में अलग से ऋतिक रोशन के कुछ कमर्शियल सीन्स, कुछ गाने और बहुत सारी ऐसी चीज़ें ऐड की जिससे कि ये फिल्म देखने में थोड़ी कमर्शियल दिखाई दे। जैसे पहले फिल्म में ऋतिक रोशन पर फिल्माया गया गाना आजा माहिया फिल्म में नहीं रखा गया था, लेकिन बाद में ऋतिक रोशन की पॉपुलैरिटी को कैश करने के लिए इस गाने को अलग से शूट करके फिल्म में ऐड किया गया था, जिससे कि ऋतिक रोशन के इस गाने को फिल्म के प्रोमो के तौर पर टीवी पर दिखाकर लोगों के बीच में एक्साइटमेंट क्रिएट किया जा सके। और फिल्म रिलीज होने के पहले काफ़ी हद तक बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। ये गाना उस टाइम पर टीवी पर और एफएम पर रिपीटेड मोड्स में चलाया जाता था, जिससे कि इस गाने को लेकर लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट था। ऋतिक रोशन ने बताया कि इस गाने के कुछ सीन उनकी फिल्म कहो ना प्यार है के रिलीज होने के पहले ही शूट किए गए थे। हालांकि उस टाइम पर यह गाना प्लान नहीं था, उनके केवल सिनेमैटिक शॉट उस टाइम पर लिए गए थे, जिसमें वो हमें एक हाईवे पर दोनों तरफ ट्रैफिक के बीचों बीच ये मूव्स करते हुए दिखाई दे रहे थे। इस सीन को शूट करते टाइम पर ट्रैफिक में दोनों तरफ से निकलने वाले लोग उन्हें पलट पलट कर देखे जा रहे थे, लेकिन उस टाइम तक ऋतिक रोशन को कोई भी जानता नहीं था। इस वजह से ज़्यादातर लोग केवल यही सोच रहे थे कि इस लड़के को पता नहीं क्या हो गया है जो बीच हाईवे पर खड़ा होकर ऐसी अजीबोगरीब हरकतें कर रहा है। लेकिन अगर यही सीन ऋतिक रोशन की फिल्म कहो ना प्यार है के बाद शूट किए जाते तो ऋतिक रोशन इस तरह इसको ट्रैफिक में शूट नहीं कर पाते, क्योंकि इतने समय में तो ऋतिक रोशन को वहां पर देखने के लिए लोगों की लाइनें लग जाती। इसके अलावा भी ऋतिक रोशन के कुछ वर्कआउट करने वाले सीन और दौड़ने वाले सीन भी फिल्म में अलग से ऐड किए गए थे। जॉनी लीवर को भी बाद में फिल्म में एक कॉमेडी सीन में लेकर एक छोटा सा सीन फिल्माया गया था, जिसमें जॉनी लीवर हमें एक पार्क में कॉमेडी सीन में बहुत सारे लोगों की हंसने के स्टाइल को कॉपी करते हुए नजर आते हैं। इस सीन को भी बाद में अलग से शूट करके फिल्म में ऐड किया गया था। इसी सीन में हमें जॉनी लीवर शाहरुख खान के हंसने के स्टाइल का भी मजाक बनाते हुए दिखाई देते हैं। एक्चुअली फिल्म फिजा के रिलीज होने के कुछ महीनों पहले ही शाहरुख खान और ऋतिक रोशन के बीच में कोका कोला और पेप्सी के एडवर्टाइजमेंट को लेकर एक छोटी सी कंट्रोवर्सी सामने आई थी। एक्चुअली ऋतिक रोशन उस टाइम पर अपनी फिल्म कहो ना प्यार है के बाद कोका कोला के ब्रांड एम्बेसडर बन गए थे और शाहरुख खान उस टाइम पर पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर थे। तब उस टाइम पर शाहरुख खान का एक पेप्सी का एडवर्टाइजमेंट आया था, जिसमें शाहरुख खान हमें ऋतिक रोशन का थोड़ी मजाक बनाते हुए दिखाई देते हैं। एक्चुअली ऋतिक रोशन उस टाइम पर एकदम न्यू कमर थे, लेकिन यूथ के बीच में उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग हो गई थी। इस वजह से उस टाइम पर ऋतिक रोशन के फैंस के बीच में शाहरुख खान को लेकर काफ़ी नाराज़गी थी। उस टाइम पर ऋतिक रोशन के फैंस का कहना था कि शाहरुख खान जैसे बड़े एक्टर को एक न्यू कमर का ऐसे मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। इससे साफ साफ पता चलता है कि इंडस्ट्री में एक नए एक्टर के आने से शाहरुख खान कितने ज़्यादा इनसिक्योर हो गए हैं।
ये सारी बातें उस टाइम पर ऋतिक रोशन के फैंस के दिमाग में थीं। हालांकि इसके लगभग एक साल बाद ही सन 2001 में ऋतिक रोशन और शाहरुख खान ने फिल्म कभी खुशी कभी गम में एक साथ काम किया था, जिसमें ऋतिक रोशन शाहरुख खान के छोटे भाई बने हुए नजर आए थे। इसके अलावा फिल्म फिजा में पहले अमिताभ बच्चन और शाहरुख खान का भी एक छोटा सा गेस्ट अपीयरेंस रखा जाने वाला था, लेकिन ये फिल्म ऑलरेडी दो घंटे पचास मिनट की हो चुकी थी। इस वजह से फिल्म की लंबाई को देखते हुए बाद में शाहरुख खान और अमिताभ बच्चन के कैमियो इसमें नहीं रखे गए थे। इसके अलावा फिल्म के बहुत सारे सीन मुंबई की हाजी अली दरगाह में शूट किए गए थे और फिल्म का एक गाना पिया हाजी अली स्पेशली इसी दरगाह के लिए डेडिकेट किया गया था और ए आर रहमान के द्वारा कंपोज किया गया ये बेहतरीन गाना आज भी हाजी अली की दरगाह के आसपास सुना जा सकता है। हाजी अली की दरगाह पर और भी बहुत सारी फिल्मों को शूट किया गया है, जैसे सन उन्नीस सौ तिरासी में आई अमिताभ बच्चन की फिल्म कुली के बहुत सारे सीन यहीं पर फिल्माए गए थे। अजय देवगन की फिल्म हल्ला बोल के भी बहुत सारे सीन यहीं पर शूट किए गए थे। Film once upon a time in Mumbai के गाने पी लूं के भी कुछ सीन यहीं पर फिल्माए गए थे। ऐसे और भी बहुत सारे सीन हाजी अली की दरगाह पर फिल्माए गए हैं। इसके अलावा फिल्म के एक छोटे से सीन में हमें रियल लाइफ डकैत फूलन देवी भी नजर आई थीं, जिनको बैंडिट क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। फूलन देवी उस टाइम पर समाजवादी पार्टी की तरफ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी थीं। हालांकि इस फिल्म के रिलीज होने के लगभग एक साल बाद ही दिल्ली में फूलन देवी के बंगले के बाहर तीन नकाबपोश लोगों ने फूलन देवी के सिर पर, उनके चेस्ट पर, उनके शोल्डर पर लगभग नौ गोलियां मारी थीं, जिससे कि फूलन देवी की मौके पर ही मृत्यु हो गई थी। इस पूरी वारदात को शेर सिंह राणा ने अंजाम दिया था और बाद में पुलिस स्टेशन जाकर उन्होंने सरेंडर किया था। बाद में उन्होंने बताया कि ये सब उन्होंने फूलन देवी से बदला लेने के लिए किया था। फिल्म में एक आइटम नंबर महबूब मेरे सुष्मिता सेन के ऊपर फिल्माया गया था। एक्चुअली इस गाने का म्यूजिक काफ़ी हद तक आगे चलकर सन 2003 में आई फिल्म janasheen के एक गाने nashe nashe में भी यूज किया गया था। इन दोनों ही गानों का म्यूजिक आप चेक करके देख सकते हैं, मैं इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस फिल्म में करिश्मा कपूर की बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड भी दिया गया था। इसके अलावा जया बच्चन को भी बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड दिया गया था और ऋतिक रोशन को भी उनकी फिल्म fiza के लिए और कहो ना प्यार है के लिए बेस्ट एक्टर के फिल्म फेयर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। और इन दोनों फिल्मों में से ऋतिक रोशन को उस टाइम पर उनकी फिल्म कहो ना प्यार है के लिए बेस्ट एक्टर का फिल्म फेयर अवार्ड दिया गया था। हालांकि उसी साल ऋतिक रोशन को अलग से बेस्ट डेब्यू एक्टर का भी फिल्म फेयर अवार्ड दिया गया था और एक साथ ये दोनों ही अवार्ड जीतना अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। तो दोस्तों, ये तो बात हुई फिल्म fiza से जुड़े बहुत सारे अननोन फैक्ट्स के बारे में। मुझे तो ये फिल्म उस टाइम पर भी बहुत ज़्यादा पसंद आई थी और आज भी देखने में ये फिल्म काफ़ी इमोशनल लगती है। आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी थी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो इसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई मूवी से जुड़े बहुत सारे अननोन फैक्ट्स और ऐसी ही रोचक बातों के साथ।